हեռो फ्रेंड्स तो आज हम डिसकस करने वाले हैं squeeze principle के बारे में इसको कुछ इस प्रगार से पूशा जाता है state and prove squeeze principle तो चलिए इसकी statement की तरफ चलते हैं music तो इसकी statement बोलती है कि यदि हमारा fx जो है gx से चोटा है और gx हमारा hx से चोटा है और x जो है किसी Deleted neighborhood of a में है और हमारी limit x approaches to a fx equal to l है और l हमारी equal to a limit x approaches to a hx तो हमारी limit x approaches to a gx equal to l के तो यही हमने यहाँ पे proof करना है तो चलिए हम इसके proof की तरफ चलते हैं तो proof में हम सबसे पहले limit x approaches to a fx equal to l लिखते हैं हमारे पास given दिया thub silence to greater than 0 से however small we can find a positive number delta 1 up silence such that by definition of limit हमारे पास equation आती है mode fx minus l less than up silence for 0 less than mode x minus a less than delta 1 जिसको हम लिख सकते हैं l minus up silence less than fx less than l plus up silence for 0 less than mode x minus a less than delta 1 तो आप उच्छोगे कि इसको मैंने ऐसे क्यों लिखा तो यहाँ पे देखो जब हमने mode fx minus l less than up silence लिखा और mode को हम right hand side ले गए तो जब mode को हम हटाते हैं तो यह positive और negative value देता है हमने तीनों तरफ जो है l का addition करवा है तो देखो यहां पर addition ल का यहां पर addition हो यहां पर अब एक positive value था यहां पर negative value था l से ल कैंसल हो गया positive negative से हमारे पस rearrange करके यह equation आगी देखो यह equation यहां पर आई तो यह कुछ इस प्रकार से आईए समझ रहो? समझ रहाब? अगेन हमारे पर से दूसरी एक्वेशन दी थी लिमिट एक्स अप्रोच इस तो है ला हमें आप इसको लिखते हैं हमारे पर स्कीवन यह था अपसालेंस तो गेटर देहने जेरो से हवेवर स्मोल, we can find a positive real number delta 2 अपसालेंस such that by definition of limits यह भी हमारे एक्वेशन कुछ इस प्रकार से बनती है mode hx minus l एपसालेंस sorry mode hx minus l less than epsilon for 0 less than mode x minus a less than delta 2 that is इसका मतलब है कि l minus epsilon less than hx less than l plus epsilon for 0 less than mode x minus a less than delta 2 तो यह भी कुछ इस प्रकार से आई हमारे देखो इसको भी हमने यहां पर पहले लिखा mode hx minus l less than epsilon mode हम इस तरफ ले गए mode हटा तो पोजिटिव नेग्टिव एल्यू दी addition को रायल का then यहां पर हमारे पोजिटिव नेग्टिव कैंसल हुए और हमारे पस यह आ गया तो यह भी कुछ इस प्रकार से आई है अब यहां पर हम delta let करते हैं delta 1 और delta 2 को मतलब हम delta 1 की जगा भी delta को put करेंगे और delta 2 की जगा भी हम delta put करेंगे अब यहां पर देखो हमारे equation first थी यहां पर अब यहां पर हमने delta 1 की जगा delta put किया तो वो हमारे equation कुछ इस प्रकार से आ गई और वो आगे हमारी fourth equation हमारी statement में बोला था कि हमारा fx जो है gx से चोटा है और gx हमारा hx से चोटा है for all x in some deleted neighborhood of a हमने वहीं पर यहाँ पर लिख दिया इसको और इसको कुछ equation की form में बनाने के लिए हमने कुछ कुछ प्रकार से इसको लिख दिया और वो हमारी equation आई fifth फिर हमने third, fourth, fifth equation तीनों को यहाँ पर लिख दिया और जब हमने इसको solve किया तो हमारे बस final equation यहाँ पर आई l minus epsilon less than gx less than l plus epsilon for 0 less than mod x minus a less than delta अब देखो यहाँ पर जब हमने mode की term को इस परकार से लिखा तो हमने इस term को लिखती है mode gx minus l क्योंकि यहाँ पर center में देको gx है जब हमने mode को यहाँ पर change किया तो यहाँ पर fx था तो यहाँ पर fx आके उसी प्रकार से यहाँ बन गया mode gx minus l less than epsilon for 0 less than mode x minus a less than delta यहाँ पर हमने इसको फिर लिखते है limit x approaches to a gx equal to l hence हमारे result आ गया thank you